असलामेकुम, I am your chef शाहिना शुमाईल and you are watching cooking with शाहिना and welcome to start winter season और आज हम welcome करें winter season को और winter season हो रहे हैं start और आज seafood हम बना रहे हैं और seafood हम कहां से बना रहे हैं, seafood कहां से आ रहे हैं जिनके numbers screen पे आ रहे हैं जिनकी website आ रहे हैं जिनका Facebook पे जा रहे हैं वहां से हमाई पास आज ये नूर्स फिशरी की जो ए फिश मौझूद है और red snapper मैंने fish order करनी ती और मैंने कहा कि नहीं मुझे red snapper आज आप भेजें उनके बास सारी species की fishes मौझूद है और आपने जो भी उनसे fresh order करनी है order कर सकते हैं साथ साथ उनके पास lobster, crabs, prawns हर चीज उनके पास मौझूद है प्राउंस में flower prawns, golden prawns, white prawns सारी variety of fishes की प्राउंस की lobster की crab की blue sea crab भी मौझूद है उनके पास different जितनी भी seafood की variety होती है सारी की सारी तमाम की तमाम उनके पास मौझूद है उनके number screens पर आ रहे हैं आप लोग home delivery भी करवा सकते हैं और उनका free delivery यानिके no delivery charges कोई भी उनके delivery charges नहीं है वो free delivery करते हैं और साथ साथ जो है वो क्या बन रहा है आज और आज की recipe का नाम में बता दूँ आज बन रही है यहाँ पर thigh steam fish और barbecue fish आज मेरे पास दो redisnapper के piece मौझूद है एक से मैं बनाऊंगी एक को मैं steam करूंगी फिश को और दूसरी फिश को मैं barbecue करूंगी तो आज यहाँ पर मैं आपको दो variant of fish सिखा रही हूँ और चलते हैं अपने ingredients की जानिब तो आए मैं आपको लेकर चलते हूँ अपने ingredients की तरफ सबसे पहले हम thai steam जो हम steam करेंगे फिश तो मैं आपको उसके ingredients बता दूँ तो उसके बहुत ही simple ingredients है अच्छा thai steam fish के साथ हम बनाएंगे एक orange sauce तो orange sauce किसता ना बनेगा और क्या होगा सारी चीज़े मैं आपको detailing में बता रही हूँ अच्छा सबसे पहले तो देखे मैंने यह फिश यहां पर ली है यह fish मेरे पास मौजूद है और मैं आपको तेख सेके गलाफ्स पहन लूँ और तो कि मुझे मैरे निशन भी करनी है तो यह देखें आप मेरे पास जो मौजूद है यह red snapper कहलाती है और इसकी quality देख सकते हैं इनकी कितनी fine quality है export quality कि इनकी सारी fishes वगारा होती है अच्छा और red snapper के पहचान यह होती है जो रेल red snapper होती है उसमें आप देखें एक red सा शेड आरा होता है और जो के इस सीधा fish इस इसके अंदर यह वाला सारा red shit आरा है यह red snapper अच्छा जो चीज इनोंने लिखी होगी के यह वाली fish है तो आपको उसी quality की fish यहां पर दी जाएगी जहां यहां पर इनके numbers चल रहा है आप order कर सकते हैं call कर सकते हैं अच्छा साथ-साथ मैं आपको ingredients बता दू कि मेरे पास क्या इसके लावा जो है ingredients में और क्या क्या जाएगा रा ingredients में मैं वह भी आपको साथ-साथ बता दू अच्छा जी सबसे पहले जो हम steam fish करने रखेंगे उसमें हम add करेंगे salary, leek and then carrot और साथ-साथ हम डालेंगे bay leaves और wallpapers तो हम यह चीज़े डाल कर और इसको fish को steam करने रख देंग और साथ-साथ थोड़े से ingredients मैं आपको और बता दूँ इसके completely ताकि आप लोग पजल ना हो कि मैं काम शुरू कर दूँ तो ingredients रह जाए जाए अच्छा लोग पजल ना हो जाए तो मैं पहले आपको ingredients ही बता दी हूँ अच्छा मैंने steam की ingredients आपको बता दी है जो कि हम stock बनाने अच्छा मैं जुनरेट करने में मैरी पू और बुके गार्णी ने कहते हैं जिसके अंदर ये ingredients आते हैं salary जाती है, leek जाती है, carrot जाती है, wall paper and then bay leaf ये ingredients आपने डाल कर और water में डाल कर स्टीम कर लेने है अच्छा इस्टीम करने का एक तो ये steam करते हैं और एक हम घरो में जो अच्छा आपने परिशान ना हो तो आपने परिशान ना हो एक बॉक लेना है उसके अंदर आपने बढ़ना है मिड लेन तक और दैने के चन्नी स्टीनर रखना है और उस पर फ्रेश वगारा रखने और इसको steam करें अच्छा साथ साथ जो हमारे सॉस बिनाएंगे हम इसके अच्छी देख के लिए गा तो मैंने यहां पर एक पकेट यानि कि 200 अमल वाला मैंने यहां पर लिया है और जूस एजली अवेलिबल होता है ठीके और जूस लिया है इसके अंदर मैं आड करूंगी चॉप गार्लिक साथ साथ मैं आड करूंगी शुगर एंदर मैं आड और ती कॉरिया है और ट्रिक को यहां को घुजार डियार करें और इसको हम तैयार कर लेंगा अर इसके घाले उसके छो इसके लावे अड़ियार सिस्टयर के अजिगे आपको लिए पहाँ ऊज़जारी आब दो रे सिपीश मृच्छू हैं एचाजे सबसे पहले तो हम क्या कर लेते हैं अपनी फिश को मेरिनेट कर लेते हैं और फिश को मेरिनेट करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें चाहिए मस्टर्ड पेस्ट मस्टर्ड पेस्ट विनीगर गार्लिक यह चीज़ हमें चाहिए फिश को मेरिनेट करने के लिए हम इसके अंदर और हम इसके अंद अजब वाल में यह जोगो THE GbM potentially with a shamil school if you like it, it would be good कम एक वाल नहींए और में टोली का है एक तक यहário किनुप करोंगी यह जढ़ा है में हुआट करूंगी सब्सक्रट मेरे पास मुझूद है कलती है हम देश्क्रेज्द ने लेली हाम राप्रेप्रा़ पर यह दो अग्राय है सकती इसे रापता पीष्ट अग्मश्टाई रापण था। नमाम मस्टर्ट पेष्ट मस्टर्ट पेस्ट की कोनिटी दी वन टे विनीकर का एंट कि अब पाइज रही है। तो टेबल स्पून ओफ विनीगर मेरे पास मौझूद है और मैंने यहां लिया है विनीगर इसके साथ मैं थोड़ा सा इहां पर डालूंगी यह प्रापरिका पाउडर ब्लैक पेपर पाउडर और सॉल डालूंगी और अब हम इसको अच्छे से मैरिनेट करके रग देंगे यह हम अपने फिश को मैरिनेट करगें बहुत अच्छे से आपने इसको मैरिनेट करना है इस पे हम गार्लिक भी आइड करेंगे लेकिन मैं जब वेजिटेबल्स कट करूँगी तो इसके साथ हम इसमें गार्लिक आइड करेंगे जी यह देखेंगे बिलकुल मैंने इसको मैरिनेट करके रख दिया है और आपने इसकी मैरिनेशन टाइमिंग देनी है कम सकम टू आर्स और मिनीमम हाफ एन आर्स और हमें क्योंके साथ-साथ काम करना होता है तो मैं इसकी मैरिनेशन टाइमिंग नहीं देरी हूँ और मैं इसको रख रही हूँ बैक पे और साथ नद हम वेज़ीटेबल की कटिंग करते हैं और इसको रख देते हैं स्टीम करने जी तो मैंने इसको रख दिया है बैक पर और अब मैं ले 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 थी हूँ एक कटिंग बोट और रफली सी हम चॉप करेंगे अपनी वेज़ीज को अचा सेलरी के हमेशा जो होता है वो पत्ते जो है वो तोड़े जाते हैं उसकी जो यह स्टिक्स होती है यह यूस की जाती है और यह मैंने इसको हम कट कर लेंगे रफली सी कट करना है आपने इसको और साथ साथ जो होता है लीक जो होती है उसका भी हम यह वाला पार्ट यूस नहीं करते हैं इसको हम रिमूफ कर देते हैं और हम उसका ग्रीन पार्ट यूस करते हैं तो इसका वाइट वाला पार्ट आप देख रहा हूंगे यह स्प्रिंग कानियन के शेप की होती है लेकिन यह सूप की वेजिटेबल कहलाती है और थाय कुजीन में यूस होती है तो हम इसको भी रॉफ रॉफ सा कट करेंगे साथ साथ हम कैरेट ले लेंगे और कैरेट को भी मैंने पील भी नहीं कर रहा है ठीक है बस आपने इसको यह इस तरह से रफ सा कर्ट कर लेंगे थोड़ा सा मैं इसके और स्लाइस थिन कर लूँ बहुत ज्यादा थिकन हो रहे थे ठीक है यह हो गई हमारी वेजिटेबल्स काट और अब हम इसके अंदर जहां पर हम वाटर डालते हैं हम वाटर के अंदर यह वेजिटेबल्स फ्लेवर के लिए एड कर रहे ठीक है इससे स्टॉक तैयार होता है और यह मैंने इसमें सारी वेजिटेबल्स एड कर दी है अचा अब मैं इसमें एड कर रही हूं सॉल्ट और साथ-साथ मैं इसके अंदर एड करूंगी बॉल पेपर एंड बे लीव्स बे लीवस एड कर रहे हूं यह स्टॉक में जो है ना स्टीम होती है फिश आजा इसके साथ-साथ जो है वो बॉल पेपर मेरे पास मौजूद है और यह ब्लाक पेपर जो हम लेते हैं उसी यहां पर मैंने बॉल पेपर जाइड करें और साथ-साथ मैं वाटर एड कर रहे हूं यह मैंने इस तनहां से आड कर लिया है अचा अब मैं फिश मेरी मैरिनेट हुई भी थी उसमें गार्लिक डाल के और मैं उसको जस्ट स्टीम करने रख दोंगी अचा जी तो मैं यहां ल अचा अचा इस प्लेट की नीट नहीं है मैं इसको पीछे रख देती हूँ अप अची यह भी हम दाल देते हैं इसके अंदर ही और अब कर लेते हैं हम अपने कार्लिक को चॉप जी तो गार्लिक हो गए हमारा यहां पर चॉप और सारा गार्लिक आपने यूज नी करना कुछ गार्लिक मैं परी सॉस के लिए रख ओंगी और बाकी का जो गार्लिक मैं पर रख कर और इसको रख रख देखियों मैं स्टीम करना तो यह अब हम इसको मैक्स करेंगे और इसे हम रख देंगे स्टीम करने चाब इसका साइज थोड़ा सा बढ़ा है और स्टीमर में थोड़ी से मुश्किल से अज़स्ट होगी लेकिन हम अज़स्ट कर लेंगे अच्छा ये इस तहना से आपने कार्लिक को रप कर लेना है इस तरह से देखें कट लगे में आईज रिमूफ होई वे फिश की और बहुत अच्छी इनकी कॉलिटी है नोर्स फिश्रीज की आप लोग उने ज़रूर यहां से और कॉल करनी है और मंगवाना है और देखना है कि इनके फिश कितनी मज़दार होती है और कितनी फ्रेश ये बेशते हैं आपको और होम डिलिवरी की इनकी सहूलत भी मौझूद है और इनकी वेब साइट भी है उस पे भी जाकर आपने वह वह व्यू करना है और देखना है कि आपने क्या ओर्डर करना है सारी पिक्चर्स विट प्राइज और इनके सारे लेंक्स वगएरा सब कुछ म मेरिनेशन इसमें लगा दी है और अब मैं इसको इसके अंदर सट करूँ लिए पहले तो हम यह रख देते हैं देन हमने यहां पर इसके अंदर पहले रख लेते हैं विश को ताके इसको थोड़ा सा मुझे इसका साइस रहे ना वो कॉम्प्लिकेटिट लग रहा है कि यह पेखने में हमें या तो हम इसकी टेल को रिमूफ कर देंगे लेकिन आई विश के मैं इसकी टेल के साथ ही इसको स्टीम करूँ तो अब हम देखते हैं क्या पॉसिबिलेटी होती है इसका कवर होना बंद होना लाजमी है और यह बंद नहीं हो रही है तो मैं इसकी जो है वो यह इसको रिमूफ कर देती हूँ थोड़ा सा कटिंग बोर पे पर इसको प्रफिश काटने के अलग से टूल होते हैं लेकिन हमने पनी नाईफ से भी इसको कट कर लिया है ठीक है जी हमने इसकी पॉल को कट किया है अब यह इसके अंदर सेट हो गई है और अब हम कर देंगे इसको और इसको अब हम साफ कर लेते हैं आपने इसको स्टीम करने रख देनाए और फिश को हम 10-20 मिनट्स स्टीम करते हैं तो मैं यहाँ पर 15 मिनट्स का टाइमर लगा रही हूँ और इसको हम स्टीम कर रख दिया है मैंने स्टीम करने और बाकी की चीज़े यह बोट्स बगारा मैं यहां से रिमूफ कर लेती हूँ क्योंकि यह वाश होगा और आज आते हम अपनी सेकंड मेरिनेशन की तरफ और सेकंड मेरिनेशन हमने किस तरीके से करनी है तो वह भी मैं आपको बता दूँ सबसे पहले हम लेंगे एक बावल बावल लेने के बाद हम ने यहां पर लिया है यह बेसन जो के मेरे पास मौझूद है और बेसन मैंने लिया है टू टेबल स्पून अच्छा यह मेरे पास महजूद है वह वन टेबल स्पून तंदूरी मसाला मौझूद है तो यहां मैं तंदूरी मसाला इसके अंदर वन टेबल स्पून एड कर रही हो 2 टेबल स्पून बेसन लिया है वन टेबल स्पून मैने तंदूरी मसाला लिया है आप किसी भी ब्रैंड का ले सकते हैं यह मेरा होममेट मसाला है और मैं इंशाल आपको बनाना भी सिखाऊंगा ज़ा साथ साथ मेरे पास जो मौझूद है वो गार्लिक पावडर माझूद है तो वन टी स्पून मैंने गार्लिक पावडर इसमें एड किया है चिली फ्लेक्स मैस के इंदर एड करें हूं वन टेबल स्पून साथ साथ चाथ मसाला वन टेबल स्पून चिकिन पावडर वन टेबल स्पून प्रिका पावडर वन टेबल स्पून ब्लैक पेपर पावडर जाइफल जावत्री मौजूद है और यह पिंच पिंच है मिक्स करके मैं मिक्स करके रखी विए आप लग अलग से भी 1-4-1-4 तीस्पून यानि के 1-5 तीस्पून डाल सकते हैं इसके लावा जो है मेरे पास यह जीरा मौजूद है जीरा मैंने इसके इंदर शामिल किया है और साथ-साथ मैं अब क्या करूंगी इसको मिक्स करूंगी और थोड़ा सा हम लेंगे पानी अच्छा अजवाइन भी है अजवाइन भार अच्छा इसमें फ्लेवर देती है फिश में जब भी आप ग्रिल करें बार्बी क्यू करें रोस्ट करें अच्छा आज हम बार्बी क्यू मसाले से अवन में रोस्ट करेंगे अजवाइन डालिए मैं इसमें ते करीबं 1-4 टीस्पून डाले होगी और फिश हमारी रोस्ट हो रही है थाय स्टीम फिश एं दिन यह यहां पर मैं इसको मैंने घोला है अजवाइन आपने जो है मिक्स कर लेना है थोड़ा साउल भी डाल लेंगे हम कम डालेंगे क्योंकि तंदूरी मसाले में भी साल्ट होता है और चिकन पाउडर में भी और चाट मसाले में भी तो सौल्ट हमने कम डालना है अच्छा जी इसको हम करेंगे मिक्स अच्छे से और श्पून की मदब से मैं यह जो तमाम बैटर मैंने बनाया है यह मैं अपनी फिश पे स्प्रेट करेंगा अच्छ आपनी तो अच्छ बैला चाट पाउडर में बाटर में अच्छ होते हैं और आज मेरे साथ एक गैस्ट ही मौजूद है और हम उनको जाइन भी करेंगे साथ-साथ और फिर वह आपको बताएंगे फिश के कितने बैनेफिट होते हैं मैं नहीं थे मैं पहुंद है और और ज्मास में आप और बाख भान आपूँरес दित को त मैंने सांसा पहुंद आप नहां पोचछा प्कुरिवन का आप कि अहाँ एक जालेो श्यूमस verf आप music कि है ऐख से प्रज़षथ मेरिनора, कर मेरिनेट करने के बār отправ एक लिए 20 मिनट्षक के लिए बाद जिसा प्राइब के हमें अफिल्क यंगें ढाकतान साहं मेरे की, तुछ यह पैणी के आपने इससे तब त्रुनियाट कर देती हूं और मेरिनेट करके मैं सिर्फ इसको रख दूँगी सो बेक का टाइम है कहीं नहीं जाना आपने आप देख रहे हैं कोकिंग विज शाहीना बेक से वापस आते हैं और कंटीनियू करते हैं अपने सीफूट को और साथ साथ जॉइन करेंगे हमें एक गेस्ट और मैं मिल वाँगी आपको उन गेस्ट से तो जब तक के लिए देखते रहे हैं वीनस आश्ची थीवी ऑसलाम एकूम एन वेलकम बेक टो आवर ब्रेक और ब्रेक से हम वापस आचए हैं और सलाम मैंने इनको किया हैं क्योंके मेरे साथ मेजूट है यह जो है आज हमारे गैस ते हाकीम शाह नसीर साब मौझूद हैं और बहुत शुक्रीயा आपके आने का बहुत शुक्रीया आपक पाधुचा आपके अपना ही चाव करते है है अचा जी आज सी फूड बन रहे और हमने वेल्कम कर रहा या बैंने सिर्ट को ऊच्थ वेलकम करना है अपने भी और जड़ करना है और मंगवानी है और अचा ये बताएं सेफूट गाने क्या बैनेफिट्स भी बताएं और ये भी बताएं के आज का हमारा टॉपिक ए ज़ हमने सकंगे और हैर राउर्मेटी भी ले लेकर लें कर राएं भी शेयर कर दो अजर सबसे पहले ऑप ब क्योंकि इनकी जो फिश है वो तक्रिवान अर जगा पर जारी है इनको सिर्फ एक कॉल करेंगे आपको सिर्फ कॉल करना है आपके दर्वाजे पर होगी और जो जो फिश आपको चाहिए वो फिश आपको मिलेगी जिस आपको ढूलने में बहुत तैम लगता ना मार्केट जात बहुत सारे मैनुरल्स पाए जाते हैं जो बहुत जादा मैनुरल्स पाए जाते हैं तो इसमें ये होता है कि आपके आँखों के लिए बेतर है थारेट ग्लेंट्स के लिए बेतर है ये आपको आसाबी कमजोरी दूर करेगी आपको दूसरा ये कि धमे के मरीजों के लिए बोहत बेतर है, बल्गम रेशावालों के लिए बेतर है, जिसमानी कमजोरी के लिए बहुत ज़्यादा इसके फाइदे हैं। तो तकरीब आप बचेंगा बाइर की चीजें कोशिश करें के ना खाया करें। क्योंकि जो बाहर से आप चीज़ें ले रहे होते हैं, मुख्तलि पिसम के कैमिकलाइज ले रहे होते हैं, जो कि आपके नुकसान का सबब बनती है, और बच्चों को हर चीज़ कहलाना सिखाएं, आप सबसियां भी खाएं, फिश भी खाएं, गोश भी खाएं, डाले भी पेशंट्स हैं, घबराड बेचेनी रहती हैं, दिल के अमराज के लिए यह बहुत जादा बेतर है, तो आप फिश का इस्तमाल अगर आप रोजाना नहीं कर सकते हैं, तो तक्रीबन कोई हटे में एक बार तो जरूर किया करें, क्यूंकि इसे सर्दियां और गर्मियां दोन कोई हैं, हमारे साथ? हम कसे विखाद को चाहिए गोड़िया है को से चाहिए और किस वक्त चाहिए indra खीक है बल्कोल अच्छा है हकेम शाज़ आप बताएं इसके लगां कुछ चाहिए जाहें किहांका अब यही कुछ्चन दा मेरा कौन सी फिश खाएं और किस वक्त खाएं ताके अमारी बोड़ी को जो है अथ वक्त मिले बिल्कुल बहुर अच्छा कुस्ट्ट ने आपका बहुत चुक्री आपकी आपके कौल करने का अच्छा जिए एक कौन सी फिश खाएं और दूसरा इनका कौने अजी ताइमिग में पुणारी जाहिए जाहिए जी हमें को ताइमिग में पीस खाना जाहिए तो आप यहां ताइमिंग एच्छाइन ए लिग्टाइव है एक आएज से आए पूरिय दूप इसके निन जाहिए भी जाहिए तो इसी तरीगे से अपनी च्वाइस पर बात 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 fill the coffee itself in Prague , how do you need it ? आप इसका उर्धू नहीं मुझे बताईए है क्युकिआ आप खग्सक्तान में देखा बाप पलेट के बारे में काली पापलेट के आप बताएं और आप दर्याइ जो मचली यूं कावड़ी तरिया उती यूजिया उनका बताएं तेरा जिस से डिरियाई और समंदरी मचली के वंडूरब सकते हैं tatum na adapting तक मूद ऐ म्मोग्ए टेस्ट तक कर अजय क Diebs जाते हैं जो कि आपके आसाथ के लिए बेतर है वेतमिन A के लिए बहुत वह है पापलेट पसंदार और दूसरी मचली जितनी बी यह रहा है, गर आप अगर अगर आप मचली घाते हैं, आप कम से कम सो ग्राम से घालीया करें ताकि आपके अच्छे में अच्छे मैंनुर्स पायाइं, ताकि आपके जिस्मानी कमजोरी को भी रहें और बॉर्म भी करेंगी अच्छा हम इसको रोस करने रख रहे हैं उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे हमारी कुकिंग तो हमारी कम्प्रीट होगा यह बस एक सास परानी है अच्छा मैंने इसके अंदर ओयल लगाया है थोड़ा सा वन तेबलिस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट और साथ जो मैंने मसाला तायार के लिए इसका मैं रीकाप कर दूंगी तो मैं यह सब करके इसको 20 मिनट करी हम रोस करने रख रहे हैं और साथ-साथ मैं आपको यह बता सबसे थी कल्सियम भी पाए जाति है जो मचली होती है उसमें एक जॉइंट पढ़ी है वालों के लिए बहुत बहुत बहुतु नगणी का दर्द होता है अनके पट्टों के लिए भुट ज़ादा बेतर है तो एसलिए आप मचली का इस्तामाल जो है अपने बुजरगों को भी कराए झ अब जो है मैंने स्टीम करने रग दी है इसमें रोस्ट करने रग दी है साथ साथ हम एक सास बना लेते हैं और सास जो है ये स्टीम फिश के साथ जो था ये सास बना रही हूं और ये जो है सास हम बनाएंगे और जूस से आप फ्रेश और जूस भी ले सकते हैं और अगर अगर तुछ आप ले ले लिए तो मैंने एक नॉर्मल टेटरा पैक लिया है 200 ml इसकी कॉंटिटी थी। और मैं यहां पर डाल रही हूं यह पैन में पैन को मैंने गरम करने रख दिया था और मैंने इसमें जूस आड़ किया है। साथ-साथ हम इसमें आड करेंगे 1 टीबल स्पून आफ़ शुगर चिली फ्लेक्ष है, मेरे पास हाफ टीबल स्पून मैं इसमें वो आड करूंगी साथ-साथ मैं इसमें आड करूंगी गार्लिक पाउड़र, 1 टीज़ पून and then fresh garlic मेरे पास मौजूद है spatula ले लेंगे और उससे ये chopped garlic भी हम इसमें शामिल करेंगे साथ साथ जो है वो black paper powder pissy हुई काली मेरे पाउडर मेरे पास यहाँ पर half teaspoon मौजूद है और साथ साथ थोड़ा सा pinch of मैं इसमें salt add करेंगे हूँ तो अब जो है मेरे पास यहाँ मौजूद है कौन फ्लार कौन फ्लार हम इसको थिकन करने के लिए यूज करेंगे और मैं इसमें डाल रही हूँ आप मुझे हाकीम साथ तवर साथ पानी का जग पास कर देंगे जी थैंक्यू सो मच्छ हाकीम साथ आपको कौन सी फिष पसंद है यहाँ मैं शुरमाई those सुरमाई स्थ इतरा का किया तालुकता इतरा मैं सुरमाई सी समून का क्या तालुकता बलकूर्दक शाय कि उत्स शुरमाई खाता बलकुर्दका ने जिसान में जणी कोर्मा पर नियाख निसम मैं उंगा, अजय मैं गए बथार मुझे आप अपनी जो रेमेडी रेकर आए हमारी जो है ना सॉस तो कोख हो गई है और आज हम बात कर रहे हैं हैर नेल और स्किन के बारे में तो आप देखें इसमें जो आज हम बता रहे हैं कि जैसे एडियां फढ़ जाती है बाज लोगों को एक एक एक्स्ट्र होती है डाइनस होती है बॉड़ी पे और इचिंग खारिश महसूस होती है एक लगी लगती है परत सी निकलती है और दूसरे जो रेमेडियम बना रहे हैं वो सर दावी में आपके खुश्की हो जाती है और इच इंग खारिश भीो होती है और उसरे इक परत की थरह खुश्की निकल रहे होती है जानि जैसे रहे है रिज्यम आप उसического यह चैस्ट्र है उस्तिंग रहे हो ज़ोग है इस्तिंग यह निग्ते करती है कर दूगेशन अरिय कि अडियां फट जाती है जी उस बहुत तकलिफ होती है और उसके खास अरुपए जाज़ातर पाउं पानी में नहीं रख सकते हैं आप सरफ का काम नहीं कर सकते हैं आप अगर जिस दिन काम कर लिया उस दिन बुरा हाल हो जाता है और बाज लोगों के चेरे तक में खुशकी आई ब्रोज में खुशकी होती है, धारी में खुशकी होती है, सर में खुशकी होती है, खवातीन के सर में खुशकी होती है, तो उसको दूर करने के लिए आपको हम एक छोटी सी रेमेडी बना कर दिखा रहे हैं, आपने लेना है आदा पाउ सरसो का तेल, ठीक है, आदा चावाली चाब चामच मिला लिया और शरुप नहांने से पहले, अज़र पीकश आड़रे बड़ी पी कि इसको खवातीन भी लगा सकती हैं और दूसरा सर पे भी लगा सकती हैं नहाने से आदा गहंटा पहले लगाएं आदा गहंटे बाद आप नहा लें आप देखना तक्रीब एटी परसंट ड्राइनस खुश्की खतम हो चुकी होगी इस एक अप्लिकेशन से और इसे कुछ हरसा जब मुकमल ठीक हो जाएं आप इसे रोक दीजिए तोटली इसमें तीन चीज़े हैं आदा पौस सर्सो का तेल एक चमच कमेला पौडर और एक चमच गंदक अमला सार का पौडर अचा ये हर जगाएं इसी दुकाने मिल जाएगी किसी भी पंसारी की शॉप से ले सकते हैं जब बिलकुल और ये अमने रेडि कर दी एक तीस जब ड़बर दस एक रेमेडी तो हमारी अर्सारदियों की रेडि हो गई है तो आपको परिशान होने के खुशकी से बिलकुल ज़र भते हैं तो भाल भी गिर रहे होते हैं तो इससे भी ये भी ढूर हूँ ज़र भी तो ब पानला साल सब्सक्राइब रेकिए शोऑने पमरेवान फाने अच्हा वाला आ पॉला के अच्छा होता है और इसके लावा कॉन सी है दूसरी रेमेडियों हमारे पास है जे पुट जाती है आपने दिखो कर शर्डियों में शाहिना के युँ लकीरे पढ़ जाती है चेरे पर जिल्द फट रही होती है आथों पर सुया सुया चुबरी होती है परिए भूज़ करती है तो हम हमे खरी है तो हम दो आप शाय खरी है तो पुंचे एंत शर्डियों लॉट चुफ प्रॉज़ क dobr मॉम देसी, शेट के छटे पर पाया जाता है, ठीक है मॉम देसी के लाता है, यह देखें आप इसको गरम गरेंगे ना तो यह पिखल भी जाएगी है, अच्छा, अम इसको इस तरह कर रहे हैं, आप में लेना है 50 ग्राम, इसके अंदर जो है आपने डालना है, दो चमच जो है ग्लिसरीन डालेंगे आप, पचास ग्राम मॉम देसी में दो चमच, ग्लिसरीन डालेंगे, और जेतून काटेल 2 चमच, इसको ठोड़ा साना, तीक है इस तरह मिला ले, यह नरम सा आपका लोशन टैप का वासलीन टैप का बन जायागा, अच्छा थिक है, और इसे आपने प आप कितने बेतर हो जाएंगे और इसे जो एडिया फड़ी आती है उस पे लगा के रात को आप उस पे स्टॉक्स पहन लें अच्छा और सुबह आप इसे वाश कर लें दो लें आप कुछ दिन करेंगे जी ऐसा हो जाएगा कि जैसे इडिया फड़ी नीजी कभी अच्छा बि खशेश के कैमें में देखें आप या बलोचिस्टान में देखें आप या इंगिंगित साइट पर देखें नादर-e-ni-riyaz में तो वहां पर बहुत जिद्द की होती है कि लोगों के हंट गाल सब भड़ी आते हैं तो नाग को आहत नहीं लगा सकते है आप नहीं लगा सकत पहरों पर बाड़ी पर भी हम इसे अपलाए कर सकते हैं तोड़ी सी दूप लगती है या बाहर निकलते हैं थोड़ासा तेज सलते हैं तो जिसमें सूईया चुपती हैं तो यह उसको भी ठीक कर देगी तो उसके वज़ाद से होता है जो कराची से बहार भी हमें दोग देख लिए उसके बहुत से चुपती हैं स्वाद नरान कागान तो बहुत ज्यादा कराची वाले थोड़ासा से अपले हाई जाती है आम के आही जाती है आचा साथ साथ जो है वो आदो रामेडी इनोंने बताई हैं इसका एक दफ और एक अपकर टांकर कोई चीज जो हैंड आ कर जो आपने बालों की खुश्की के लिए और डाडी की खुश्की के लिए तो उसका मुझे बताओे तो उसका मुझे बताओे लिए सर की खुश्की और डाडी की खुश्की को खतम करने के लिए जो हमने तीन चीजों का बनाया था आठापव अमने लिया सरसों का तेल, 120 ml मस्टरड अइल, सरसों का तेल, कमेला पॉड़र उसमें डाला एक चमच, गंदक आमला सार इसका पॉड़र एक चमच, आपकी चीज रेडी होगी, त्यार होगी, त्यार होगी, और यह आपने काफी दिन तक चल गाना है, यह आपने का तो यह आप सब्सक्राइब, तो यह आप चल जाएगी, स्टोरिज की भी नियापने बाटल लेन पार्टल ले एक खराब नही एक जाती है, अचा और दूसी अवर्दस्ट अचा और दूसी नहाने से पहरे, उसके आप नहाल लें, तेक आपकी खुशकी डाइनेस खतम होग दूसरी चीज जो एरियां फट जाती है जिल्द फट जाती है उसको ठीक करने के लिए हमने लिया 50 ग्राम मॉम देसी यह पंसारी की दुकान से मिलेगा उनको कहना मॉम देसी दे यह शैद के छते का होता है मॉम वो लेंगे 50 ग्राम उसको थोड़ा गरम करेंगे वो पिगल ज एक चमच जो है एक से दो चमच हमने डाला ग्लिस्रीन और एक से दो चमच हमने डाला इसमें जैतून का तेल जैतून का तेल मिक्स किया आपके चीज रेडी हो गई है और यह आपने चेरे पर भी लगा सकते हैं पुरी बॉड़ी पर लगा सकते हैं नहने से पहले लगा ले ना लें या रात को लगा लें, सुबह दो लें, कोई हरिज नहीं है, ये रोजाना भी लगा सकते हैं सबर्दस्ट चलेंगे, तो बहुत अच्छी है, आपको आज दो रेमिडीज पता चली हैं, अच्छा साथ ताथ हम थाय स्टीम फिश्च बना रहे थे और थाय स्टीम फिश्च के लिए जो मैंने सॉस यहां रेडी करी थी, इसका भी मैं रेकाप दे दू एक दफाँ, मैंने और जूस लिया, उसके इंदर मैंने वन तेबिल स्पून शुगर यानि के चीनी शामिल करी, मैंने पिसी हुई काली मिर्चों का पाउडर, उसके इंद कुटी भी लाल मिर्च भी डाली कुटी भी लाल मिर्च भी दाली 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 कुटी भी लाल मिर्च भी लाल मिर्च भी दाली कुटी लाल मिर्च भी तो लेते हैं एक छोटा सा प्रेक वेलकम बैक तो अवर ब्रेक एंड वेरी गुड आफ्टरनून तो यू और ब्रेक से आचुके हैं हम वापस और हो चुके हैं हमारी यहां दोनों रेसिपी इस तन और सबसे पहले तो मैं बता दूँ आपको के यहां बनाई थी हमने था स्टीम फिश और यहां मैंने बार्बी जब हम बनाते हैं तो उसको किस तरह से इसके अंदर शामिल करते हैं तो हम इसको इसके टॉप पर और इस तरीके से और अब यह हो गई है बड़ी खुबसूरत शिफश यहां रेडी साथ साथ जो यहां पर मेरे पास सेसीमी सीट्स मौझू है हम इसके टॉप गार्शिंग में से आड़ करेंगे च्बसमी बहुत मज़दार बनती है और इसमें कोई ऐसी नुकसान दे चीज नहीं है यहां डाइट के हवाले से भी हम इसके तो इसका यह जो आप सफेद तिल डाल रही है यह एक फुल फॉर्म कैल्शियम होता है अच्छा सवरदस्ट यह बच्चों की बॉल बिस्तरी यानि बार बार यूरीन जो कर देते हैं बिस्तरी यह उनके लिए बहुत ज़्या बेतर है सबरतस्ट यह तो बहुत अच्छी बात होगे जो थोड़े से हम इसमें भी तिल सफेद तिल डाल देते हैं अच्छा मुझे पसंद बहुत है यह न और मैं वैसे भी चलते फिरते अगर मुझे होता है तो मैं सही इसके लिड़ोगी मिलते हैं बहुत मज़े के होते हैं और इनके नमबर्स वेबसाइट पे हमारी चल रहे हैं हमारी साइड लाइन पे इनके नमबर्स इनकी वेबसाइट है नूर्स फिश्री के नाम से इनका फेस्बुक पेज है नूर्स फिश्री के नाम से इनका यूट्यूब चैनल है और नूर्स फिश्री के नाम से इनका इनका इसके मेरा और चला के एंगे पास जबर्दास जबर्दास इसके साथ ही मुझे और हकीम शान अजीर को और इनकी जो दो अदर्द रेमेडी इसको भी मैंने डिस्प्ले कर दिया तो आज हमने बहुत ही जबर्दास प्रोग्राम किया मैं शाहिना इसको आट मैं यह हुआ मैं जब साथ का मफशाया त का आपक शुक्रीया और माशाळाला ंपक नर अपकी मैं बहुत अच्छा जा का और Kanan कि इक भी आएँ इनके हैं रहुत अच्छा की नहीं पार बार आक करओंगए वेश्चान के बनाके देऊ तैंक यू सो मुच और आपको हमेशे इसी तरह खुश्य खुरूम रखे और घर के तमाम लोगों की खुश्या नसीब करें आमीन, बहुत शुक्रिया आपका आने का भी और इतनी तारीफ करने का भी और इसके साथ ही अब प्रोग्राम का टाइम हो गया खतम बाते तो बहुत सारी करनी थी इंशाला नेक्स ताइम फिर हम दुबारा बुलाएंगे और बहुत अच्छी अच्छी डेमेडी आपको सिखाएंगे और जब तक के लिए मुझे और मेरी वीनस एची टीवी की तीम को दीज़े इजाजद और हमारा चल रहा है सीफूद वीक आपने मिस नहीं करना हमारा एक भी एपिसोड मंडे टू फ्राइडे चल रहा है पूरा वीक आपने इज़ॉय करना है हम इसमें आपको डिफर्ट डिफर्ट स्टाइल का सीफूद बनाना से खाएंगे और मुझे और हकीम शाह नजीर को दीजिए अजादत, अल्ला हाफिस